जो कि कोई भी inverter, कोई भी inverter है, छोटी हो बड़ी हो, कोई भी कंपनी का inverter, उसको सोलर का inverter इजीली आप बना सकते हैं।
दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी मेरा वीडियो देख रहे थे स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, जो कि आपको अच्छी तरह से समझ में आएगी।
Welcome friend, welcome to my channel. Friends कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज मैं एक आपको ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं, जो कि कोई भी inverter को आप सोलर का inverter बना सकते हैं, इजीली बना सकते हैं। बस एक आपको सर्किट परचेज करना है। इसे आप 10 एम्पियर, 20 एम्पियर, 30 एम्पियर, 40 एम्पियर, 50 एम्पियर, 60 एम्पियर, जितना आप एम्पियर बनाना है आप इसे इजीली बना सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसके डायग्राम के ऊपर चलेंगे, डायग्राम को हम लोग समझेंगे तभी जाके इसको बना पाएंगे। तो मैंने इसमें जो सर्किट इसमें यूज होता है उसका मैंने दिखाया है इसमें फ़ोटो, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसमें इसका इमेज देख सकते हैं और इसकी सर्किट डायग्राम भी मैंने दिखाया है। तो इस हिसाब से आप बना सकते हैं। ये ऑनलाइन आपको सर्किट ये मिल जाएगा, आप परचेज कर सकते हैं। आपको इसमें जो कि 10 एम्पियर में ये डिफ़ॉल्ट में आता है। अगर आपको एम्पियर बढ़ाना है या फिर कम करना है तो इसमें कंपोनेंट कौन सा चेंज करना है इसके बारे में हम इस वीडियो में हम बताएंगे। जो कि कोई भी inverter, कोई भी inverter है, छोटी हो बड़ी हो, कोई भी कंपनी का inverter, उसको सोलर का inverter इजीली आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डायग्राम के ऊपर चलेंगे, उसके बाद इसको हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो पिक्चर को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। solar inverter बनाएंगे तो सबसे पहले हम लोग एक पीसीबी इंस्टॉल करना पड़ेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे पीसीबी देख सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा इसमें मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। मॉडिफिकेशन क्या करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दो पिन जो है ये सोलर का कनेक्शन यहाँ पे होता है। आप यहाँ पे सोलर जो है कि 150 वाट का या फिर 500 वाट का भी आप लगा सकते हैं, लेकिन इसको लगाने के लिए आपको हम तरीका बता देंगे, ठीक है। एक सोलर पैनल जो कि 20 वोल्ट का होता है, आप लोगों को मालूम है, ठीक है। तो 20 वोल्ट होता है, तो 20 वोल्ट के हिसाब से इसमें अगर डिवाइड करेंगे आप तो यहाँ पे करीब आपका 7 एम्पियर, साढ़े सात एम्पियर का आसपास यहाँ पे हो जाएगा। तो ये हाई एम्पियर में कहें तो क्योंकि डिफ़ॉल्ट में 10 एम्पियर ऑलरेडी ये रहता ही है। अगर हाई आपको करना है तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो मॉसफेट है I R F nine five four zero, इसको आपको बढ़ाना पड़ेगा। जैसा कि मैंने यहाँ पे दिखाया आप लोगों को, इसको बढ़ाना पड़ेगा, इसको आपको बढ़ाना पड़ेगा। 10 एम्पियर के लिए आपको एक यूज़ करना है, दो, बीस एम्पियर के लिए यहाँ पे दो यूज़ करेंगे, 30 एम्पियर के लिए यहाँ पे तीन यूज़ करेंगे और 40 एम्पियर के लिए जो कि 4 यूज करेंगे। तो इस हिसाब से आप इस जो कि एम्पियर यहाँ बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों और एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पे 10 एम्पियर के लिए एक डायोड है, आउटपुट यहाँ पे मिलता है, तो इस डायोड को भी आपको चेंज करना पड़ेगा। दो जो है कि आप यहाँ पे लगाएंगे तो ये भी 20 एम्पियर हो जाएगा। जितनी, जितना आप मॉसफेट बढ़ाएंगे उतना आपको डायोड ये बढ़ाना पड़ेगा। और डायोड के बाद में जो पॉजिटिव सप्लाई जो जाएगी डायरेक्ट battery में जा रही है, देख सकते हैं डायरेक्ट battery में जा रही है। तो यहाँ battery जो कि 12 वोल्ट रहेगा, ये 20 वोल्ट को कन्वर्ट करके 12 वोल्ट देगा। और एम्पियर अगर बढ़ाना है तो इस हिसाब से आपको जो मॉसफेट और यहाँ पे डायोड बढ़ाना है, बस इतना ही आपको करना है, बाकी कुछ करना नहीं है। लेकिन अगर आपको एम्पियर बढ़ाना है तो आपको इतना काम करना पड़ेगा। अब दोस्तों एक और बात का यहाँ पे ध्यान देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे मान लीजिए सोलर से उस चार्ज कर रहे हैं battery को, ठीक है, तो उस पीरियड में आपको जो है कि inverter से जो मेंस रहेगा तो inverter से भी चार्जिंग होगा और सोलर से भी चार्ज होगा। तो इसके लिए आपको जो क्या करना है, एक को कट करना पड़ेगा। तो इसमें जो कि आप देख सकते हैं एशिया के थ्रू जो कि चार्जिंग आता है और आपका ट्रांसफार्मर में जाता है, जिस वायर को आपको कट कर लेनी है। और यहाँ पे एक सर्किट आपको बनाना है जो कि यहाँ पे देख सकते हैं सोलर से जो आएगा सेवन एट वन टू आपका जो कि एक रेगुलेटर आईसी आपको लगाना है, ठीक है। उसे जो आउट होगा बारह वोल्ट, यहाँ पे देख सकते हैं बारह वोल्ट यहाँ कॉन्स्टेंट आउट हो जाएगा, यहाँ बीस वोल्ट इनपुट होगा, यहाँ कॉन्स्टेंट जो कि आपका बारह वोल्ट आउट होगा और इस रिले में कनेक्शन हो जाएगा। छोटा आपको रिले यूज यहाँ पे कर लेनी है बारह वोल्ट का, और बारह वोल्ट में अगर ये सप्लाई चला जाएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं डिफॉल्ट में अगर यहाँ सप्लाई नहीं है तो ये एनसी से कनेक्शन रहेगा, यानी कि चार्जिंग आपका प्रोसेस चलता रहेगा। अगर रात में आप चार्ज लगा रहे हैं, सोलर नहीं काम कर रही है, तो चार्जिंग का प्रोसेस आपका inverter से चलता रहेगा, मेन से लेते रहेगा। जैसे दिन में मान लीजिए आपका सोलर अच्छी तरह से battery को चार्ज कर रहा है तो उस पीरियड में मेंस को आवश्यकता नहीं पड़ती है, मेंस को काटना पड़ता है। तो मेंस को कट करने के लिए यहाँ पे इस रिले को लगाएंगे और ये रिले क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। जब ऑन हो जाएगा तो एनओ से ये कनेक्शन हो जाएगा, एनओ से ये कनेक्शन हो जाएगा तो ये आपका सोलर का जो ट्रांसफार्मर चार्जिंग के लिए जो वोल्टेज आती है वो कट कर देगा और मेन से ये बिल्कुल चार्जिंग नहीं लेगा, ये मेन से बिल्कुल चार्जिंग नहीं लेगा और आपका सोलर से ये चार्ज करता रहेगा। तो यहाँ पे ये सिस्टम को आपको बनाना पड़ेगा, एक रेगुलेटर यूज करना है, यहाँ पे एक आपका जो कि छोटा सा रिले आपको यूज करना है, जो कि ये चार्जिंग का जो टेपिंग होता है ट्रांसफार्मर का उसको कट करने के लिए। तो आप यहाँ पे इसको बना सकते हैं। दोस्तों इसमें एक सेक्शन और दिखाया गया है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक सेक्शन बनाया गया है जो कि ये बनाया गया है डिफॉल्ट में, यानी कि दिन में दिन में जो कि ये लाइट जो कि बंद रहेगा, कोई भी आप लाइट लगा रहे हैं इसमें दिन में ये बंद रहेगा, क्योंकि यहाँ पॉजिटिव सप्लाई यहाँ पे मिलेगी। और ये यहाँ पे जो एलडीआर लगा हुआ है, एलडीआर ऑन हो जाएगा तो यहाँ पे जो वोल्टेज पॉजिटिव आ रही है मोस्फेट के लिए, उस मोस्फेट के जो सप्लाई को जीरो कर देगा। ये जीरो करने से ये जो कि बंद रहेगा। जब सोलर से जब चलेगा तो ये बंद रहेगा। जैसे रात होगी तो रात होने पर भी आप देख सकते हैं यहाँ से जो कि ये पॉजिटिव सप्लाई डायरेक्ट मिल जाएगा और इसकी जो एलईडी बल्ब है वो ग्लो हो जाएगी, यानी कि ऑटोमेटिक रात में ये जल जाएगी। तो ये सिस्टम इसमें एक्स्ट्रा दिया गया है, आप अगर इसको यूज़ नहीं करना तो इसको छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो छोड़ सकते हैं। तो मैं सर्किट में आपको दिखा देता हूँ ये कहाँ पे लगा हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं ये सेक्शन जो कि एक्स्ट्रा बनाया गया है इसमें। यहाँ पे ये एलडीआर है, लाइट डिपेंड रेजिस्टेंस बोला जाता है इसको, लाइट के थ्रू ये रेजिस्टेंस काम करता है। यहाँ पे ये एलडीआर है, यहाँ पे आपका जो कि रेजिस्टेंस है और यहाँ पे आउटपुट आप ले सकते हैं। और ये पे मॉसफेट है, जैसे उसमें देखा जेड फोर्टी फोर या मॉसफेट है, मॉसफेट पे लोड रहेगा, जैसे रात होगा उस पर में ये आपका इसमें जो भी सिस्टम लगा होगा वो ऑन हो जाएगा, चालू हो जाएगा। यहाँ पे एडजस्टमेंट आप देख सकते हैं, यहाँ पे एडजस्टमेंट है, चार्जिंग एडजस्टमेंट कर सकते हैं इसमें। और यहाँ पे एलडीआर है, एलडीआर को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। इसमें जो किस समय आपको ऑन करना है, थोड़ा आपका जो कि अंधेरा पे ऑन करना है कि या फिर पूरा अंधेरा पे ऑन करना है, इस एलडीआर से आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सेक्शन इसके लिए बनाया गया है, इतना सेक्शन इसका है।
और बाकी जो सेक्शन है आपका चार्जिंग कंट्रोल के लिए है। तो आप इजीली इसको बना सकते हैं, कोई भी inverter में इसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट्स करना जरूर भूलिएगा मत। ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।